हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को GNIOT के B.Tech के बारे में बताऊंगा। Greater Noida institute of technology जो कि greater noida में है ऑब्वियसली, इसके B.Tech प्रोग्राम के बारे में बताऊंगा। 2024 में आपका Admission कैसे होगा, एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। उसके बाद आपकी Eligibility क्राइटेरिया क्या है, मतलब आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, कितनी परसेंटेज होनी चाहिए, वो सब जानेंगे। Then आपका कौन-कौन सा एग्ज़ाम या फिर किस के थ्रू Admission होता है, जिसको एडमिशन प्रोसेस आगे का स्टेप्स क्या है वो भी बताऊंगा। Then उसके बाद आपकी 4 साल की B.Tech की कौ-, कितनी फ़ीस लगेगी, Fee Structure के बारे में बात करेंगे। कौन-कौन से प्रोग्राम है, कौन-कौन सी ब्रांचेज हैं B.Tech के अंदर, यहाँ पर इवन लैटरल एंट्री भी होती है, उसके बारे में भी जानेंगे। Then उसके बाद मैं आपको प्लेसमेंट्स भी बताऊंगा जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर भी हैं, और 2023 की भी प्लेसमेंट्स बताऊंगा क्या थी, और उसके बाद फाइनल रिव्यू दूंगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Courses और ब्रांचेस की बात करें तो यहाँ देख सकते हो B.Tech in computer science, B.Tech C S A I and machine learning, C S internet of things, I T, electronics, mechanical, civil, electrical, lateral entry भी यहाँ पर होती है इन सब ब्रांचेस के अंदर। एंड ये जो प्लेसमेंट्स आपको ये देख रहे हो स्क्रीन पर, ये ऑफिशियल वेबसाइट की है। मैं 2023 की आपको आगे बताऊंगा, वैसे ये इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया हुआ कुछ डेटा है। अब वही बात करें Eligibility क्राइटेरिया की, तो आपकी ट्वेल्थ होनी चाहिए कंप्लीट, और ट्वेल्थ के अंदर मतलब आप अपीयरिंग ईयर भी आपका, जैसे कि इस साल टू, टू, 2024 में आप ट्वेल्थ का एग्जाम दोगे तो आप अभी अप्लाई कर सकते हो, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। सो यहाँ पर आपके पास ट्वेल्थ में फिजिक्स और मैथमेटिक्स होना चाहिए, दो मेन सब्जेक्ट, और जो तीसरा मेन सब्जेक्ट है वो या तो बायोलॉजी होना चाहिए या फिर केमिस्ट्री, बायोटेक भी चलेगा और टेक्निकल वोकेशनल सब्जेक्ट भी चलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और परसेंटेज की बात करें यहाँ पर तो एससी और एसटी कैंडिडेट्स को 45% मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ में, और अदर कैटेगरीज जो एससी एसटी नहीं है उनको 50% होना चाहिए, और इससे कम का भी हो जाएगा, वो थोड़ा मतलब देख सकते हो 5% डिक्रीज पे भी इसका हो जाता है, वो अलग प्रोसेस है। अब एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो बहुत सारे यहाँ पर Admission के प्रोसेस हैं। तो सबसे पहला तो यार आप जेईई मेंस का तो स्कोर तो आपको लगेगा। इवन आप अगर आपने जेईई मेंस नहीं दिया है या फिर आपके जेईई मेंस में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है तो आपके एकेडमिक परफॉर्मेंस पर भी आपको Admission मिलता है, यानी कि मेरिट पर ट्वेल्थ में आपकी कितनी परसेंटेज थी। अगर वो भी इतनी सही नहीं है तो आप ऑनलाइन टेस्ट भी आप दे सकते हो GNIOT college का। और यहाँ पर आप अप्लाई, और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, U, U P S double E के काउंसलिंग के थ्रू भी आपका Admission होता है, बट जेईई मेंस भी दे सकते हो, और जेईई मेन नहीं है तो ट्वेल्थ का, और जो मैंने आपको बता दिया। और अप्लाई करने का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहाँ से अप्लाई करोगे तो आप डायरेक्ट आप वहाँ पे चले जाओगे अप्लाई करने में, तो आपको इजी होगा काफ़ी। और वही कैंपस की बात करें यहाँ पर तो 17 एकर्स का कैंपस है, और अगर आपको कैंपस टूर करना है तो आपको वीडियोस बहुत सारी मिल जाएंगी यूट्यूब पे। सो, अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Fee Structure की कि आपकी कितनी फ़ीस लगेगी। मैं पर ईयर बताऊंगा डिटेल में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो B.tech यहाँ पर देखो ऑफिशियल वेबसाइट है तो बहुत सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती है ऊपर नीचे साइड में। फर्स्ट ईयर की देख लो ट्यूशन फीस आपकी 91,000 होगी, सेकंड ईयर में भी 91,370, थर्ड ईयर में भी, फोर्थ ईयर में भी। रजिस्ट्रेशन फीस 10,000 है एवरी ईयर, ये पर सेमेस्टर नहीं है पर ईयर है, तो चार साल का आप ऐड कर सकते हो। एंड वहीं यहाँ पर देख सकते हो डिपार्टमेंट सोसाइटी एंड कल्चरल, उसके बाद certification, student welfare, security amount जो कि रिफंड होता है। एंड टोटल जब आप ऐड करते हो यहाँ पर तो फर्स्ट ईयर की one lakh fifty five thousand होती है, second year one lakh fifty, third fourth में भी सेम है वन लाख फिफ्टी। इसको आप ऐड अगर करते हो तो अप्रॉक्स जो आपकी एकेडमिक्स फीस बोलूँगा, हॉस्टल फीस अलग होती है या फिर रहने का फीस वो तो अलग ही होगा, इसीलिए एकेडमिक्स फीस, फीस यहाँ पर चार साल की आपकी सिक्स लाख के अराउंड जाती है, जो कि नॉर्मली किसी भी कॉलेज में देखने के लिए मिलता है। चाहे आप even G G S I P university के कुछ कॉलेजेस की बात करें तो उनका टू लाख के अराउंड भी फीस है, किसी का वन पॉइंट फाइव लाख है, तो सेम वही रेंज है Fee Structure का। एंड वहीं हॉस्टल फीस की बात करें तो वो तो आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है लेना है या नहीं। और ऊपर से यहाँ पर देख सकते हो रजिस्ट्रेशन कैसा है, तो देख सकते हो थ्री सीटर और टू सीटर है यहाँ पर। हॉस्टल फीस है, फूड जिसके अंदर इंक्लूडिंग है, इंक्लूड है, लॉजिंग भी है, total one lakh twenty six thousand है और यहाँ पर वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड जो कि ऊपर आप देख सकते हो ऑप्शनल है। एंड अब यहाँ पर बस की बात कर लेते हैं। सपोज अगर आप आसपास के स्टूडेंट हो, मतलब कि यार आप बहुत दूर के नहीं हो, किसी दूसरे स्टेट के नहीं हो, अगर नोएडा या फिर यहीं दिल्ली के हो, तो यहाँ पर कौन-कौन से लोकेशन में कॉलेज की बस आएगी, आपको काफ़ी ईजी हो जाएगा। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ की यहाँ पर बात कर रहा हूँ मैं, आपको देख सकते हो ये सारे लोकेशंस हैं। सो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कौन सा लोकेशन आपके घर के पास है। अगर आपको हॉस्टल नहीं लेना है तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। एंड अब जो मैं आपको प्लेसमेंट बताने जा रहा हूँ ये यहाँ के कंप्यूटर साइंस ब्रांच का है, इस बात का आपको ध्यान देना है। तो देख सकते हो एवरेज सैलरी जो सी एस की है 2023 में वो 6.5 लाख के अराउंड है और 6 लाख की आपकी फीस है, इस बात का ध्यान देना है। और वहीं पर बात करें हाईएस्ट पैकेज जो 2023 में गया कंप्यूटर साइंस ब्रांच में, और ऑब्वियसली यार कंप्यूटर साइंस या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर जो टॉप की ब्रांचेज है आप उन्हीं में Admission लो, और अगर आपको इंटरेस्ट है किसी दूसरे ब्रांच में तो आप वो भी ले सकते हो। हाईएस्ट यहाँ पर 40 लाख का है सी एस का, मीडियन 4.6 का है, लोवेस्ट 3.5 लैक्स पर एनम का है। और वहीं परसेंटेज की बात करें, मतलब कितने स्टूडेंट्स प्लेस्ड है, तो देख सकते हो 92.51% स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं कंप्यूटर साइंस के बैच में 2023 के। सो, यहाँ पर हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। अप्लाई करने की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, आप वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हो, इस बात का ध्यान देना है। यहाँ हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। वीडियो पसंद आई या इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं डेली लेके आता हूँ, तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो। इसीलिए कुछ भी पूछना या बताना हो कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पर भी मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। बाकी मिलते हैं कल की एक और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।